Hello and welcome to Artfilmworks. I am Amar Rao, compositor and visual effects artist. और आज इस After Effects quick tip tutorial में मैं आपसे शेयर करूंगा बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ कि हम अपने इफेक्ट्स एंड प्रीसेट्स को कैसे सेव कर सकते हैं और कैसे रीयूज़ कर सकते हैं as a animation preset. So start करते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैंने एक सीन ऑलरेडी ग्रेडेड किया हुआ है। सो, इस फुटेजेस में जो मैंने ग्रेडिंग की हुई है इस फुटेज पे, उसका मैंने, मैं चाहता हूँ कि उसके इफेक्ट्स जो हैं वो मैं सेव करूँ अपने हार्ड डिस्क पे, अपने लोकल ड्राइव पे या एक्सटर्नल हार्ड डिस्क, आप जिस पे भी सेव करना चाहते हैं। सो कैसे कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे लेयर एंड जो भी हमारे इफेक्ट्स हैं इन्हें सेलेक्ट करेंगे। सो जस्ट सेलेक्ट करके कंट्रोल ए प्रेस करेंगे, सो सारे इफेक्ट्स ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएंगे। एंड सेलेक्ट करने के बाद आपको चूज़ करना है Animation, सेव Animation प्रीसेट। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक डायरेक्टरी ओपन होगी जहां आप अपना इफेक्ट्स सेव करना चाहते हैं। सो आप जो भी Software यूज़ कर रहे हैं, आप अगर कोई एक्सटर्नल हार्ड डिस्क यूज़ कर रहे हैं या आप अपने लोकल ड्राइव में रखना चाहते हैं, आप उसे उस जगह पे सेव कर सकते हैं। सो मैं After Effects की बाय डिफ़ॉल्ट लाइब्रेरी में सेव करता हूँ। सो सेलेक्ट करते हैं library, Adobe CC 2015.3 support files and just preset पे चलेंगे, प्रीसेट। एंड यहाँ पे आप एक फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं अपने नाम का या अपने जो भी आपको प्रीसेट जिस नाम से सेव करना है। सो मैं यहाँ पे न्यू फोल्डर सेलेक्ट करता हूँ, इसका नाम देता हूँ यहाँ पे कलर ग्रेड, डबल क्लिक करके यहाँ पे मैं जो अपना इफेक्ट्स है उसका एक नाम देता हूँ, रीनेम करते हैं सी जी सपोज वन एंड से सेव कर देते हैं। सो नाउ जो हमारा इफेक्ट्स है वो सेव हो चुका है। एंड द लास्ट पार्ट, हम इसे रीयूज़ कैसे कर सकते हैं। सपोज़ हमारे जो इफेक्ट्स हैं ये हम अभी फ़िलहाल के लिए डिलीट करते हैं एंड uh, हमारा किसी वजह से प्रोजेक्ट डिलीट हो जाता है या हमारी जो After Effects फाइल है वो क्रैश हो जाती है। सो हम दोबारा से फुटेज को ड्रैग करेंगे एंड जस्ट सेलेक्ट करेंगे लेयर और जस्ट यहाँ पे Animation प्रीसेट में जस्ट ओपन करके देखेंगे या डायरेक्ट टाइप करेंगे तो वो जो कलर ग्रेड के नाम से फोल्डर हमने शो किया था, सेव किया था, वो आप देख सकते हैं यहाँ पे है ऑलरेडी। एंड जस्ट हम इसको ड्रैग करेंगे सी जी वन को एंड जस्ट थ्रो करेंगे अपने टाइमलाइन पे जो फुटेज है उसके ऊपर। सो एज इट इज़ जो प्रीसेट्स हमारे थे, जो हमने ग्रेडिंग की थी लास्ट टाइम, वो हमारी एज इट इज़ फुटेज पे अप्लाई हो जाएगा। सो, इस तरीके से आप अपने इफेक्ट्स एंड प्रीसेट्स को, एट्रीब्यूट्स को सेव कर सकते हैं एंड रीयूज़ कर सकते हैं as a animation preset. So thank you for watching. I hope you like it. So guys, if you like my tutorial, so don't forget to subscribe my YouTube channel, hit like, comment, share and visit my website amarartfilmworks.com for more After Effects tutorials, quick tips and tricks. I'm Amar Rao. We will see you next time.